राधे क्रिश्णा फ्रैंस वेलकम करती हूं अपने यूट्यूब चैनल पे आज मैं आपको काना जी के लिए वुलन का जो इनर सूर है वो बनाना सिखा रहे हैं इसके लिए मैंने ये मेरे पास फैब्रिक बढ़ा था इनर बनाने के जिए जो फैब्रिक आता है मार्किट से यूश्व ले लिया है इसको लेके मैंने जो पजामी के लिया है मैंने 6 इंच विर्थ खा और 3 इंच लेंद्ध का यूश्व फैब्रिक ले लिया है इसको हमने 누ksi टाइम फोल्ड करना है यहां पर कुछ इस तरह से कट लगा पके यह हमारी जो है पजाम कट जाएगी फिर कि अपर बियर बनाना है इनल के लिए उसके लिए हम फैपरिक लेंगे उसको फोलड करेंगे फोलड करके वि Gibrania City कि सब्सक्राइब यहां पर मार्किंग कर कुछ इस तरह से माग करके इसको कट कर लेंगे कट करने के बाद हमारे पास यह आ जाएगा जब हम इसको कट करके फिर हम इसको बीच से कट करके और जो है नेक उसकी भी कटिंग दे देंगे तो मैंने कुछ इस तरह से कटिंग कर ली है और जो पजामी है उसकी कटिंग हम या तो सिधा यहां से कट कर सकते हैं या फिर हम पहले फोल्ड कर लेंगे जो पजामी के नीचे वाला यहां से ऐसे स्टिच कर लेंगे और उपर लास्टिक के लिए हम ऐसे स्टिच कर लेंगे इसमें फिर बाद में हम ब्रीक लास्टिक इंसर्ट कर देंगे यह वाला थिन वाला तो मैं आपको करके दिखाती हूँ मैंने पजामी के दोनों साइड स्टिच लगा लिया है अब मैं एक स्टिच में जो उपर वाली स्टिच है नेफिर वाली उसमें हम लास्टिक मैंने सुवी में डाल लिया है तो अब हम ये उसमें फिरो देंगे तो यह हमने लास्टिक इंसर्ट करने के बाद उसको नोट लगा के कट कर लिया अब हमने यहाँ पे स्टिच दे देनी है स्टिच देने के बाद अब हमने यहाँ पे कट कर लेना स्टिच दे के यहाँ से बीच जहाँ से लेग जाएंगी दोनों पजामी में कट करके फिर एक स्टिच हमने यहां पर देनी तो यह कुछ पजामी की शेप में बनके रडी करके मैंने इसको सिधा कर लिया है तो सिधा होने के बाद यह पजामी कुछ इस तरह की हमें दिखती है अब मैं इसका अपर वियर के लिए क्या करूंगी यहां यह जो फिनिशिंग स्टिच दे दूंगे इन सब पर नेक पर और स्लीव पर उसके बाद बाद हम इसको अपोजिट साइड पर प्रटाएंगे यह वला स्टिच जितनी हमें स्लीव की खुलाई चाहिए उसके बाद यह बाद अरट रगा। तो यहांगे वला स्टिच लगाएंगे यह दोनों साइड और फिर लास्ट में यहां पे स्टिच दे देंग फिनिशिंग के लिए यहां पे पे खाल याहांप यहाीं बनके हमारे पास रेड़ी हो जाएगा इसके साथ यह पजामी यह जो मैंने बनाया है यह ओलमॉस्ट थ्री नंबर के काना जिक्ट हो आएगा तो आप अपने साइज के कोडिंग आप जो मेजरमेंट के लिए पहले कोई भी नाइट सूट भी ले सकते हैं या कोई गरम आपके यह सूट दो से तीन नंबर के काना जी का है तो अगर आपको पसंद आए तो आप बनाएं और काना जी को ठंड से बचाएं थैंक्यू एंट राधे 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 प्रेंग्स